देवरिया के प्रताप पूर में रविवार को डॉक्टर से लूट के मामले में पुलिस ने 5 संदिक्तों को उठाया था वही पूस्तास के बाद लूट में सामिल नहीं पाय जाने के बाद पुलिस ने सभी 5 यूटों को छोड़ दिया वही तीन दीन बीच जाने के बाद भी पुलिस अभी भी खाली हाथ है आपको बता दे कि रविवार की राद बनकटा थाना चेत के मिस्ट रॉली निवासी डॉक्टर अखलेज सर्मा बुलिट से अपने घर जा रहे थे वही प्रताफपूर फैक्टरी के गोदाव के पीछे अभी घूगा नाले के पुल के पास पहुचे थी कि तभी बाइक सवार बदमासों ने उन्हें घेर लिया हत्यार के बल पर उन्हें रुका और पूछा कि तुम सराब कारोबारी मनोस सिंग हो जिस पर डॉक्टर अखलेस ने कहा कि वह मनोस सिंग नहीं है बदमासों ने जब जेब टटोला तो उन्हें 11,000 रुपे मिले ड्राइविंग लाइसेंस देखने के बाद बदमास निश्चिन्थ हुए और उन्हें छोड़ दिया तो वहीं डॉक्टर से लूट की सूचना पर सक्रिय बनकटा पुलिस ने प्रताफ पूर बाजार के पांच संदिक्त यूगकों को हिरासत में ले लिया पूस्ताज के बाद यूगकों को पुलिस ने छोड़ दिया वहीं बनकटा धाना अध्याच दिलीग सिंग ने बताया कि जहां लूट की घटना हुई थी वहां पीडित और लुटे रही थे ऐसे में पीडि से पहचान कराई गई उनके इंकार करने पर संदिक्तों को छोड़ दिया गया जाच की जा रही है सीगरी हम मामले का खुलासा कर देंगे यूरी रिपोर्ट आई पियर